General election parliamentary constituency trend and जो रिजल्ट जो है, अभी हम बात कर रहे हैं पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी चार यानी HISAR का जिक्र कर रहे हैं, जहां आपस में कई दिग्गज एक साथ में एक ही पार्टी से निकले हुए लोग जो हैं आमने सामने हो रखे हैं, एक ही घर के लोग आमने सामने हो रखे हैं, एक ही परिवार के लोग एक दूसरे को हराना और जिताना चाहते हैं। देखिए उनका जिक्र कर रहे हैं। सबसे पहले जिक्र करेंगे जयप्रकाश दलाल, नहीं नहीं सॉरी सॉरी जय जयप्रकाश जेपी सनोप श्री हरिकेश जी हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी से जेपी जो हैं HISAR से चुनाव लड़ रहे हैं। और रणजीत सिंह जी भारतीय जनता पार्टी, रणजीत सिंह चौटाला जी यानी बिजली के जो मंत्री रहे हैं उनका मैं जिक्र कर रहा हूं। अभी तक बिजली मंत्री जी रणजीत सिंह जी को तीन लाख छियानवे हजार आठ सौ दस वोट जो हैं अभी मिले हैं और जेपी यानी जयप्रकाश जी को चार लाख पच्चीस हजार तीन सौ नवासी जो वोट हैं अभी तक मिल चुके हैं। अब बात करते हैं देशराज जी बहुजन समाज पार्टी बीस हजार बहत्तर, बीस हजार बहत्तर बहुजन समाज पार्टी के देशराज जी को अभी तक मिल चुके हैं। अब देखिए कमाल की बात है, नैना सिंह चौटाला जननायक जनता पार्टी और इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी जो है सुनैना चौटाला, ये आमने सामने है। और वोटों का जरा सा डिफरेंस देखिए, कोई थोड़ा सा बहुत फर्क इसमें आपको नजर आएगा। नैना सिंह चौटाला को 16,301 और सुनैना चौटाला को 16,275, ये कमाल की बात है। दोनों को सेम सेम जो मार्जिन जो है सेम सेम जो वोट एक साथ मिले हैं। और इसी के साथ मैं बात करता हूं जयप्रकाश उमा दत्त इंडिपेंडेंट हैं, पच्चीस सौ छियालीस वोट इनको मिले हैं। अब बात करते हैं लास्ट में बहुत सारे कैंडिडेट इसमें हैं, योगेश बूरा जी जिनको सबसे कम वोट मिले हैं, विजय सिंह जी जिनको सबसे कम वोट मिले हैं 207 वोट इनको मिले हैं। और नोटा यहाँ पे बहुत कम मार्जिन लेकर के चल रहा है। नोटा के अंदर दो हज़ार सात सौ इक्यावन वोट यहाँ पे HISAR में लोगों ने दिए हैं। अब मैं बात कर रहा हूं कि इनके डिफरेंस की चार लाख पच्चीस हज़ार तीन सौ नवासी जेपी और रणजीत सिंह जी के हैं तीन लाख छियानवे हज़ार आठ सौ दस, यानी अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ उन्यासी वोटों का जो अंतर है इनमें मिल रहा है। किसी में कुछ भी हो सकता है, किस समय कुछ हो सकता है। अपनी धड़कनों को रोक के रखिएगा, अपने आप को संभाल के रखिएगा। हो सकता है कोई आपका चहेता जीत भी सकता है और हार भी सकता है, इसलिए हम सबको बने रहिएगा बीटीएस न्यूज के साथ में। और अगला दो मिनट बाद में हम आपको बताते हैं नेक्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंसी की, बने रहिएगा हमारे साथ।